आज हम लोग लाल मिर्च का अचार कैसे भरें कि मसाला बाहर न गिरे, सुंदर लगे। कोई भी पतली लकड़ी लेकर छील कर धुल कर रख लें इसको। अब मिर्चे को हाथ में लेकर दोनों हाथ के साथ ऐसे इसको ऊपर की तरफ़ धीरे धीरे पुश करते हुए इसको ऐसे ऐसे दबाएँ। उसके बाद से ये दबाने से मुलायम हो जाएगा और उसके बाद से ये इसका डंठल जो है वो निकल जाएगा। अब मिर्चे से बीज को निकाल कर मसाले में मिला दिया जाएगा। यदि बीज नहीं निकालेंगे तो मसाला भरने के बाद एक जगह इकट्ठा हो जाता है, वहाँ मसाला नहीं पहुँच पाता है। चाकू से काट कर तो भरना बहुत आसान होता है, सभी लोग भर लेते हैं, लेकिन एक बार इस तरह से आप मरचा भर के देखिए कितना सुंदर लगता है और कभी इसमें से मसाला बाहर मिर्चे के ऊपर नहीं लगता है, देखने में बहुत खूबसूरत लगता है। और जब भी आप निकालेंगी तो मरचा देख के मन खुश हो जाएगा। मिर्चे को भरते समय इस बात का भी ध्यान दिया जाएगा कि मसाला इतना उसमें रहे कि टाइट रहे मरचा, वही मरचा अच्छा लगता है। अब देखिए मिर्चा कितना सुंदर लग रहा है और कितना टाइट भरा गया है। इस तरह से मिर्चे को जब आप भरेंगे तो बहुत ही मन खुश रहेगा। मिर्चा भरने से पहले एक जगह बीज निकाल कर मिर्चे को रख लें, उससे मरचा भरने में आसानी रहता है, क्योंकि हाथ में जब मसाला लग जाता है तो भरने में दिक्कत होती है। तो पहले आप बीज निकाल के रख लें, फिर बारी बारी सभी मिर्ची को भर लें। मिर्ची के अचार बिना तो किचन अधूरा रहता है, क्योंकि घाटी में, भरता में हर जगह पूड़ी पराठा से मिर्ची की आवश्यकता पड़ती है, इसलिए उसको आप ज़रूर बनाएँ। मिर्चा भरने के बाद उसे दो दिन के लिए बंद करके किसी डिब्बे में रखा जाता है। अब मैं अगले वीडियो में आपको ये बताऊंगी कि कैसे रखा जाएगा। और मेरा ये भरने का तरीका पसंद आए तो इसको आप लोग एक लाइक और शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।